आप सभी को Geeta Arya का नमस्कार। मैं गीता आप सभी का स्वागत करती हूँ Geeta Arya Creations में। आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ ये स्कार्फ जो कि बनाया है मैंने। इस टाइप की एक फेदर वूल रहती है ये फर वाली। ये ताज कंपनी के नाम से आती है, नॉर्मल मार्केट में अवेलेबल है। तो ये हम किसी भी प्रोजेक्ट में इसकी आउटलाइन करते हैं या फिर हम इस टाइप से स्कार्फ और श्रग्स वगैरह बनाते हैं तो बहुत ही सुंदर लगती है। विंटर में आप किसी भी इसको ड्रेस के साथ आप वेयर करेंगे तो उसकी और खूबसूरती बढ़ाता है ये। इसके लिए मैंने यूज़ की हैं ये साढ़े छः एम एम की सिलाइयाँ। और वैसे तो हम इसे ज़ीरो नंबर पे भी बना सकते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं रहती, बहुत जल्दी बन जाता है ये स्कार्फ। ये मैंने इसलिए यूज़ की क्योंकि मुझे बल लेने थे, क्योंकि मेरा पैटर्न ऐसा है स्कार्फ का, तो इस वजह से मैंने साढ़े छः एम एम ली। नहीं तो मैंने इससे पहले इनको ज़ीरो नंबर पर बनाया है, बहुत सारे स्कार्फ्स बनाए हुए हैं मैंने इस टाइप के। इसके लिए मैंने डाले थे, इस पर तीस फंदे डाले हैं, जो कि इसकी विड्थ है हमारी दस इंच। काफ़ी स्ट्रेची है, जिस मर्जी शेप में करो ये हो जाता है। दस इंच इसकी मेरी विड्थ है तीस फंदे डालने पर। जो लेंथ है मेरी वो है सिक्सटी इंच। मेरी थाई कवर हो रही है। इस पर मैंने जो आठ इंच है वो तो मैंने पैटर्न बिल्कुल सीधा सीधा डाला है, देखो काफ़ी गफ है। उसके बाद मैंने ये पैटर्न चेंज किया है, ये देखिए, जो कि बहुत ही सुंदर लग रहा है, जल्दी भी बन जाता है। मेन तो हमारा फ़र है इसमें, तो इस टाइप से ये आप डाल सकते हो। क्योंकि मैंने ये आठ इंच इसलिए प्लेन बनाया, मैंने सोचा था कि मैं इसमें पॉकेट दूंगी। बनाया मैंने अपनी डॉटर के लिए, लेकिन उन्होंने कहा कि उन्हें नहीं चाहिए, तो इस वजह से मैंने ये प्लेन छोड़ दिया। तो ये आप देख रहे हैं, इस ये पैटर्न मैंने इसमें डाला हुआ है। अगर आप ये पैटर्न सीखना चाहते हो तो प्लीज़ आप कमेंट करके ज़रूर बताएं, ये मैं प्रॉपर बनाना सिखाऊंगी कि किस टाइप से मैंने बनाया है। मैंने स्टार्टिंग और एंडिंग में इसको ये आठ आठ इंच काफ़ी गफ लिया है, क्योंकि मैंने यहाँ पर पॉकेट लेनी थी। वैसे भी ये बहुत ही सुंदर लग रहा है, उसके बिना भी, पॉकेट के बिना भी बहुत अच्छा लग रहा है। हम इसकी जो फिनिशिंग है वो नॉर्मल भी कर सकते हैं, या तो हम इसे छोड़ सकते हैं एज it is. इसमें फ्रिंजेस भी ऐड ऑन कर सकते हैं या पॉम पॉम लगा सकते हैं। बहुत अच्छा ही गिफ्टिंग ऑप्शन है, बहुत जल्दी बन जाता है और बहुत प्यारा लगता है। अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं। और साथ ही सब्सक्राइब कर लें चैनल को, ताकि आने वाली सभी वीडियोस की आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो मिलेंगे एक नई वीडियो में एक नए प्रोजेक्ट के साथ। तब तक के लिए आप सभी को मेरा नमस्कार।